How to find out international buyer, international buyer तक पहुंचे और अपने बिजनेस को ग्लोबल लेकर जाएं। अगर आप अपनी कंपनी को एक export import बेस्ड कंपनी बनाना चाहते हैं, बिजनेस वेबसाइट्स बहुत सारी हैं जहां पर आप आसानी से फ्री में अकाउंट खोल सकते हैं। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior, franchise showroom pan India. Hi friends, Bharat जैसे देश में जब एक startup शुरू होता है तो उसके मन में बहुत सारी शंकाएं होती हैं कि अभी तो मेरा बिजनेस नया है, अभी तो मैं बिजनेस का एस्टेब्लिशमेंट कर रहा हूँ, अभी तो मेरी ग्रोथ की संभावनाएं बड़ी दूर हैं, तो क्या मैं अपने बिजनेस में export import कर सकता हूँ? और कई बार तो प्रश्न ऐसा भी होता है कि भाई मैं एक startup हूँ लेकिन मैं सर्विसेज देता हूँ, तो क्या मैं export import business कर सकता हूँ? तो फ्रेंड्स, आज जिस विषय पर हम बात करने वाले ना, ये हर उस startup के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जिसको ऐसा लगता है कि अभी तो मैं नया हूँ, भविष्य में मैं import export business करूंगा। तो आज हम बात करते हैं startup, how to start export import business. Startup ऐसा क्या करे कि वो आसानी से export import business कर सकें। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं, आपका startup चाहे प्रोडक्ट्स में हो या सर्विसेज में हो, आप export import business कर सकते हैं। प्रोडक्ट्स के मैं कुछ एग्जांपल लेता हूं। जैसे मान लिया आप एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, एफएमसीजी में डील करते हैं, हार्डवेयर में डील करते हैं, कंज्यूमर ड्यूरेबल में डील करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स में डील करते हैं, गारमेंट में डील करते हैं, या किसी भी तरह के किसी भी तरह के प्रोडक्ट में आप डील करते हैं, तो हर उस प्रोडक्ट को export किया जा सकता है जिसमें आप डील करते हैं, चाहे आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या आप ट्रेडिंग करते हैं। कहने का मतलब इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप मैन्युफैक्चरर हैं या नहीं, आप आसानी से अपने प्रोडक्ट और अपनी सर्विसेज जैसे सॉफ्टवेयर, कंसल्टिंग, टेक्नोलॉजी, ट्रेनिंग और एजुकेशन, अगर किसी भी तरह की सर्विसेज आप प्रोवाइड करते हैं तो आप चाहे प्रोडक्ट दें या सर्विसेज, आप आसानी से इनका export import business शुरू कर सकते हैं। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी कंपनी नई है या पुरानी। ज़रूरत है तो केवल तरीके को समझने की और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करने की। आज बहुत महत्वपूर्ण बातें मैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूं। अगर आप अपनी कंपनी को एक export import बेस्ड कंपनी बनाना चाहते हैं तो कुछ StePS आपको फॉलो करने होंगे ताकि आप आसानी से इंटरनेशनल बायर तक पहुंचे और अपने बिजनेस को ग्लोबल लेकर जाएं। सबसे पहली बात, मेक अ कंपनी, क्योंकि कंपनी की क्रेडिबिलिटी ना इंडिविजुअल क्रेडिबिलिटी से ज़्यादा होती है। इसीलिए कोशिश करें कि आप प्राइवेट लिमिटेड या प्रोप्राइटरशिप कंपनी के अलावा किसी भी फॉर्मेट में कंपनी बना सकते हैं, पर सबसे बेस्ट होता है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। दूसरा, आपकी कंपनी के नाम से और ब्रांड से आपस में कोई मेल नहीं होता। आपका ब्रांड नेम कुछ भी हो सकता है और आपकी कंपनी का नाम भी कुछ भी हो सकता है। जैसे हमारी एक कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन्स बनाते हैं और ब्रांड नेम भी है मेटास लाइफस्टाइल। तो यहाँ पर कंपनी नेम और ब्रांड नेम दोनों ही सेम है। लेकिन अगर हम बचपन प्ले स्कूल की बात करें तो उनकी कंपनी का नाम है एसके एजुकेशन। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका ब्रांड नेम क्या है और कंपनी नेम क्या है। हाँ, अगर आप export import कंपनी के रूप में अपने आप को प्रदर्शित करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, तो आपकी कंपनी के साथ कुछ ऐसे वर्ड्स होने चाहिए जिससे ये पता लगे कि आपकी company export import based company, जैसे ओवरसीज, जैसे हमारी कंपनी है मेटास ओवरसीज, ज्ञान ओवरसीज, है ना। तो ये ओवरसीज जो वर्ड है वो ये रिप्रेजेंट करता है कि ये कंपनी export import करती होगी, या EXIM, E X I M, EXIM, है ना। तो ऐसे कुछ वर्ड्स हैं जो आप लगा सकते हैं अपनी कंपनी के नाम के साथ में। उसके बाद नेक्स्ट जो important thing that is IEC code. Get IEC code, export import code के लिए आप अप्लाई करें। डीजीएफटी की साइट पर आप export import कोड के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट्स वहां सबमिट करके import export के लिए आप लाइसेंस आसानी से ले सकते हैं। या आप किसी कंसल्टेंट को, जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट हुआ या एडवोकेट हुआ, या वो कंसल्टेंट जो इस तरह के सर्विसेज में डील करते हैं, उनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसके बाद बैंक अकाउंट आप ऐसे बैंक में खोलें जहां पर एग्जिम फैसिलिटीज़ हो। फ्रेंड्स, आज बहुत सारे बैंक्स हैं जहां पर एग्जिम फैसिलिटी होती है और एग्जिम फैसिलिटी का मतलब है वो बैंक डायरेक्ट आपकी पेमेंट की रेमिटेंस को ट्रांसफर कर सकता हो, है ना। जैसे एसबीआई के बहुत सारी ब्रांचेज हैं जहां पर डोमेस्टिक होता है, कई जगह पर इंटरनेशनल भी होता है। एचडीएफसी की बहुत सारी ब्रांचेज हैं जहां पर इंटरनेशनल और डोमेस्टिक दोनों तरह का काम होता है। तो कोशिश करें ऐसे बैंक में आपका अकाउंट हो जहां पर एग्जिम फैसिलिटीज अवेलेबल हों, export import की फैसिलिटीज अवेलेबल हों मनी रेमिटेंस के लिए। फाइन। उसके बाद get the membership of EPC, export promotion council of India. Bharat सरकार ने ना स्टार्टअप्स के लिए और एस्टेब्लिश बिजनेसमैन के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है, export promotion council of India. एक ऐसी काउंसिल ऑफ इंडिया है जो export प्रमोशन के लिए हमेशा Business Owner की सपोर्ट करती है। ज़रूरत है उसकी मेंबरशिप लेने के लिए। अब जो export promotion council of India है, ये अलग अलग सर्विसेज अलग अलग प्रोडक्ट में अलग अलग बनी हुई हैं। जैसे steel export promotion council of India, engineering export promotion council of India, garment export promotion council of India. तो हर तरह के बिजनेस के लिए export प्रमोशन काउंसिल इंडिया में बनी हुई है। आप अगर उसकी मेंबरशिप लेते हैं तो आप उस डायरेक्टरी में भी आ जाते हैं जहां पर आपको बाकी सभी इंपोर्टर और एक्सपोर्टर्स की सारी डिटेल मिल जाती है। उसके बाद make a business website with export import detail. अभी प्रॉब्लम क्या है, लोग वेबसाइट तो बनाते हैं पर ये रिप्रेजेंट नहीं करते कि वो export import भी करते हैं सर्विसेज का। तो अपनी वेबसाइट पर export import से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन दें। उसके बाद open free account in web. Business websites बहुत सारी हैं जहां पर आप आसानी से फ्री में अकाउंट खोल सकते हैं, जैसे India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba. ये कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप फ्री में अकाउंट खोल सकते हैं और अपने प्रोडक्ट्स और अपनी सर्विसेज के सारी इंफॉर्मेशन फीड कर सकते हैं। क्योंकि इन साइट्स पर इंटरनेशनल बायर आता है, वो सर्च करता है और अगर आपकी इंफॉर्मेशन वहाँ है तो आप आसानी से उन व्यक्तियों तक पहुँच सकते हैं। उसके अलावा find international buyer, international buyer ढूंढें। ऐसा नहीं है कि जैसे आप रिटेल करते हैं उसके लिए भी आप बायर ढूंढते हैं ना, आप फ्रेंचाइजी करते हैं आप फ्रेंचाइजी ढूंढते हैं, डीलर बनाना है आप इन्वेस्टर ढूंढते हैं, आपको अपनी कंपनी में एंजल फंडिंग चाहिए तो उसके लिए आप इन्वेस्टर ढूंढते हैं। मतलब अपने बिजनेस को ग्लोबल ले जाने के लिए आपको इंटरनेशनल बायर ढूंढने के तरीके आने चाहिए। और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी डिटेल्ड लिंक्स दिए हुए हैं जहां पर पूरी की पूरी वीडियोस आपको मिल जाने वाली हैं। How to find out international buyer, विदेश व्यापार में इंटरनेशनल बायर कैसे ढूंढा जाए, ये कुछ टेक्निक्स हैं जो आप नेक्स्ट वीडियो में, मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं। गिव सैंपल और पीडीएफ और डेमो। अगर आपका सॉफ्टवेयर है तो डेमोस्ट्रेशन के लिए आपके पास ऑनलाइन सर्विसेज होनी चाहिए ताकि ताकि आप अपने बायर को उसका डेमोस्ट्रेशन दिखा सकें। अगर आपका प्रोडक्ट इस तरह का है जहां पर आप सैम्पलिंग करके भी ऑर्डर ले सकते हैं तो आप अपने सैम्पल्स वहां पर भेजें, या आपके कैटलॉग ब्रोशर्स उनके पीडीएफ डिज़ाइन करें और अपने बायर को भेजें अगर कोई भी आपको लीड मिलती है तो, है ना। और लीड ढूंढने के लिए मैंने क्या कहा, आप बिजनेस अकाउंट्स खोलें कहाँ पर, ऐसे वेब पोर्टल्स पर जहाँ पर आप फ्री में लिस्ट कर सकते हैं। इंडिया मार्ट, ट्रेड इंडिया, अलीबाबा, इसके अलावा गूगल बिजनेस अकाउंट ज़रूर खोलें और अपनी वेबसाइट में वो सारी डिटेल्स डालें। इसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए भी आप बहुत सारे बायर्स तक पहुंच सकते हैं, जैसे फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब चैनल है, क्योंकि इनकी विजिबिलिटी भी वर्ल्ड वाइड सभी जगह पर होती है। तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए भी आप आसानी से इंटरनेशनल बायर ढूंढ सकते हैं, है ना। अब अगर मान लीजिए आपने अपने बायर को सैंपल भेजा है या आपने कैटलॉग ब्रोशर्स भेजे हैं या आपने सर्विसेज का आपने डेमोस्ट्रेशन वहाँ पर दिया है, तो उसके बाद एडवांस पेमेंट उनसे मांगना शुरू करें। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपने कोई कंसल्टिंग ऑफर किया और आपकी जो पेमेंट है वो टू थाउजेंड डॉलर है, तो आप उनसे एडवांस मांगें कि वन थाउजेंड डॉलर आप हमें एडवांस दें, और उसके बाद सपोज आपकी जो सर्विसेज हैं वो वन मंथ की हैं तो आफ्टर फिफ्टीन डेज आप बाकी बैलेंस पेमेंट मांग सकते हैं, है ना। और उसके बाद स्टार्ट export import डील करना शुरू करें। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल सिंपल StePS हैं और कई बार हम किसी वीडियो को देखते हैं ना, ऐसा लगता है क्या वीडियो देख के मैं सीख जाऊंगा import export करना। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता देता हूं, मेटास ओवरसीज लिमिटेड हमारी कंपनी जो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करती है, वो भी अपने इंटरनेशनल बायर को ढूंढने के लिए इन्हीं मेथड्स का इस्तेमाल करती हैं। मैं अपनी लाइफ में किसी भी ऐसे विषय पर कोई ट्रेनिंग नहीं देता जिसका मैंने प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन अपनी कंपनी में ना किया हो। तो सबसे पहले मैंने import export शुरू किया, उसके बाद मैंने आपको बताया कि किस तरह से import export करना चाहिए। इसके अलावा फिर भी आपके मन में यदि कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें कि सर import export से रिलेटेड मेरा ये प्रश्न है, आपको उसका जवाब आने वाले Videos में मिल जाएगा। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर बिजनेस से related valuable information practical demonstration के साथ, प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।